Always welcome Sathiyo, Digital class Hamesha aapke sath. इंजीनियरों अपनी मशीन डिजाइन की सीरीज चल रही है। जो भी कंटेंट अब तक आपने पढ़ा है और आगे इस video में पढ़ने वाले हैं, सारा कंटेंट आपको Pdf फॉर्मेट में अवेलेबल है। जिस तरह से Mechanicalengineering Generalknowledge की सीरीज कंप्लीट अवेलेबल है। इन नोट्सों का इस्तेमाल आप SSC, RRB, state JE, AE, GATE, BTech, AMIE के एग्जामिनेशन के लिए कर सकते हैं। हम इससे पिछली वीडियोज़ में साथियों बियरिंग्स के बारे में डिटेल स्टडी करते आ रहे हैं। बियरिंग किसे कहते हैं, बियरिंग कितने प्रकार के होते हैं, बॉल बेयरिंग, रोलर बेयरिंग, तो उनमें से बॉल बेयरिंग का टाइप हम पढ़ते आ रहे थे। स्लाइडिंग कॉन्टैक्ट, रोलिंग कॉन्टैक्ट, ये सब डिटेल स्टडी करते आ रहे हैं और आगे भी करते रहेंगे बारीकी से एक एक टॉपिक को कवर करते हुए। तो अब थर्ड टाइप पर आते हैं, self aligning ball bearing. Ball bearing जहाँ पर हम स्टडी कर रहे हैं, यहाँ पर जो ये बॉल बेयरिंग है आपका सेल्फ अलाइन होता हुआ नजर आएगा। जैसा कि यहाँ आप देख रहे हैं, ये आउटर केस है इसका और ये इनर रेस है। आउटर रेस और इनर रेस इस पार्ट को बोला जाता है। इसके मध्य में रोलर या बॉल्स लगे हुए होते हैं जिनको केजिंग या रिटेनर से रोक कर रखा जाता है। अब तक बियरिंग आपका नॉर्मल था, इस प्रकार जैसा है उसी पोजीशन में बना रहता था, लेकिन क्या होता है इस प्रकार के सेल्फ अलाइनिंग बेयरिंग की आवश्यकता पड़ती है। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ कोई बेयरिंग लगा हुआ है, दूसरा शाफ्ट के पार्ट पर दोनों एंडों पर बेयरिंग लगे हुए हैं। अब शाफ्ट पर लोड बढ़ाया जाए या लोड लगाया जाए तो शाफ्ट बेंड होगी, इस प्रकार से बेंड होगी तो इसमें कुछ चेंज आएगा। जो एक्सिस है इसका इस प्रकार से मान लेते हैं शाफ्ट अब तक इस प्रकार से एक्स एक्सिस की तरफ थी, ये वाई एक्सिस है तो इस प्रकार से एक्स एक्सिस की तरफ शाफ्ट थी इसकी। अब इस पर अपन लोडिंग लगाई बेयरिंग लगाकर तो इसमें वेरिएशन आ रहा है, इस प्रकार से इसके दोनों एंगल एंड पर चेंज हो रहे हैं। सॉरी, वीडियो, video recording problem हो सकती है, एक बार फिर बता देते हैं। दोनों एंडों पर आपने बेयरिंग लगा रखे हैं, लेकिन इस पर आप लोड बढ़ाते हैं तो इसमें कुछ एंगुलर चेंज आएगा, शाफ्ट में इस प्रकार से बेंड होगी तो अपने नॉर्मल बेयरिंग होंगे, टूट जाएंगे, फेल हो जाएंगे। तो यहाँ पर सेल्फ अलाइनिंग बॉल बेयरिंग लगाए जाते हैं जो एक्सिस को अपना आप सेल्फ अलाइन कर देते हैं, संरेख कर देते हैं। या कहा जाए इस पर इस प्रकार शाफ्ट लगाएं, इसके अंदर इस इनर रेस में शाफ्ट लगाई जाए इस प्रकार से, तो इसे ऊपर नीचे आप कर सकते हैं, आगे पीछे कर सकते हैं, किसी भी इस प्रकार से आप कोई भी एंगल दें, इसे ऊपर नीचे घुमाएं। जैसे जॉयस्टिक होती है, गेम खेलते हैं आप, आपने देखा होगा गियर मोशन करते हैं, ऊपर नीचे आगे पीछे हो जाते हैं। इसी प्रकार से ये जो बियरिंग है सेल्फ अलाइनिंग बॉल बेयरिंग आपको आज़ादी देता है इधर उधर घुमाने की एक्सिस को। अब तक मान लेते हैं इसमें शाफ्ट लगी हुई थी, लेकिन जहाँ तक इसकी लिमिट है बियरिंग की वहाँ तक इस प्रकार रोटेशन देखा जाए, ये सेंटर पॉइंट है तो इसको आप कहीं भी किसी भी डायरेक्शन में इस रेंज तक घुमा सकते हैं। जैसा आप यहाँ देख सकते हैं ये शाफ्ट लगी हुई है, बाहर की तरफ इस पर बेयरिंग लगे हुए हैं। ये अलाइन बेयरिंग है आपका, सनरेख है, एक ही एक्सिस पर बेयरिंग लगा हुआ है, इसी एक्सिस पर आप देखेंगे शाफ्ट लगी हुई है, काम कर रहे हैं। तो ये इसका अलाइनमेंट है स्ट्रेट लाइन में, ये आप कहें संरेखित हैं ये। अब यदि बियरिंग लगा हुआ है आपका इस प्रकार और शाफ्ट इस प्रकार से चेंज हो जाती है, बियरिंग का एक्सिस ये था, लेकिन अब इस प्रकार का बियरिंग आपके पास है तो ये सेल्फ एडजस्ट कर लेता है अपने आप को, शाफ्ट इस प्रकार यहाँ रोटेशन करने लग जाएगी, ऊपर नीचे भी रोटेशन कर सकती है, जैसा भी आपको बताया था।
ये बेयरिंग किस प्रकार से काम करता है इसे और डिटेल में जानने के लिए आप एनिमेशन वीडियोस देख सकते हैं, सेल्फ अलाइनिंग बाल बेयरिंग इस प्रकार से सर्च कर कर देख सकते हैं। अब तक हम स्टडी करते आ रहे थे शाफ्ट को एक्स एक्सिस की तरफ रखकर, या कहा जाए इस प्रकार हॉरिजॉन्टल शाफ्ट रखी हुई उसको आप रोटेशन दे रहे हैं तो किस प्रकार से बेयरिंग आप काम करा सकते हैं। लेकिन कंडीशन ऐसा ही नहीं कि सारे काम इसी प्रकार शाफ्ट से हो जाएं, कहीं कहीं आप इस प्रकार से शाफ्ट को देखेंगे जो यूँ रोटेशन कर रही होगी, ज़्यादातर वर्टिकल पोजीशन में शाफ्ट होगी तो आपको बेयरिंग की आवश्यकता अब नीचे की तरफ पड़ती है। तो एक्सियल लोड लगता है इस प्रकार से, इस पर एक्सियल लोड लगेगा या फिर थ्रस्ट लोड इसे बोलते हैं। तो इसी पर जो घर्षण को कम करता है, आपके फ्रिक्शन को कम करता है, थ्रस्ट बॉल बियरिंग काम करते हैं इसे सब कंट्रोल करने के लिए। अब तक अपने बियरिंग इस प्रकार से बने हुए थे, ऊपर की तरफ आउटर रेस इनर रेस, अब इसमें बॉल्स लगी हुई थी इस प्रकार, तो इसमें आप लोड लगाकर यहाँ आप लोड लगाते तो ये रोटेशन करती रहती थी। लेकिन अब इसको आपने वर्टिकल कर दिया तो बेयरिंग अब यहाँ ना होकर दो पार्टों के बीच में हो जाएंगे। जैसा कि अब शाफ्ट को आप वर्टिकल कर देंगे तो एक पार्ट ये होगा, दूसरा ये होगा, इनके मध्य में रोलर लगाए जाएंगे जिससे रोटेशन ये इस प्रकार से कर सके। तो थ्रस्ट बेयरिंग आपके क्या करने वाले हैं, it can support only axial load, क्योंकि यहाँ पर आपका ये आउटर रेस इसे आप कह सकते हैं और इसके नीचे ये दूसरा इनर रेस या आउटर रेस जिन्हें आप बोलेंगे, या दोनों को आउटर रेस बोल सकते हैं, इनके मध्य में कहीं बॉल या रोलर लगे हुए होते हैं। तो अब इस पर आप वर्टिकल इस प्रकार से लोड दे सकते हैं, जो एक्सियल लोड है वो काम करेगा और ये बेयरिंग घूमते रहेंगे, इसके अंदर रोलर घूमते रहेंगे, आपको आज़ादी देंगे रोटेशन कराने की, फ्रिक्शन को कम करके आप अपनी शाफ्ट रोटेट करा पाएँ। अब इस सेक्शन को घुमाकर देखा जाए इस प्रकार ये आपका नज़र आ रहा है। अब इसको इस प्रकार से घुमा कर लेकर आएँ, आप वर्टिकल पोजीशन पर ले लें तो ये आपका जो नीचे फिक्स वाला पार्ट है, आप यदि इसे फिक्स करते हैं तो फिक्स वाला पार्ट है, दूसरा ऊपर से जो वर्टिकल लोड दे रहा था वो ये वाला पार्ट है। तो इनके मध्य में इस प्रकार से आपको रोलर देखने को मिलेंगे फुल लाइन पर, और ये इस प्रकार से रोटेशन करा पाएगा। ये आप सिंपल समझ सकते हैं, ये शाफ्ट है, लोड लग रहा है तो यहाँ एक सपोर्ट होगा, दूसरा सपोर्ट होगा, डायरेक्ट कांटेक्ट में होंगे, फ्रिक्शन होगा, उस फ्रिक्शन को कम करने के लिए बाल या रोलर लगे हुए होंगे, तो ये थ्रस्ट बॉल बियरिंग बन जाता है। उम्मीद करते हैं विद्वानों video में दी गई अब तक की जानकारी आपको अच्छे से समझ में आई होगी। अभी भी कोई कंफ्यूजन है तो आप एनिमेशन वीडियोस देख सकते हैं, काफ़ी अवेलेबल रहती हैं, किस प्रकार से इनकी वर्किंग होती है, किस प्रकार से काम करते हैं। फिर भी कुछ कन्फ्यूजन रह जाता है पॉइंटों से रिलेटेड, आप हमसे कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। साथियों आप चाहें तो कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, कॉन्टैक्ट लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वीडियो को अंत तक देखने के लिए, चैनल को सपोर्ट करने के लिए आपका दिल की गहराइयों से बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट video में। जय हिंद, वंदे मातरम।